तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर नंबर 15 यानी कि 15वां चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं, जिसका नाम है Barq e kalisa। और ये नज़्म तो है, लेकिन नज़्म में भी ज़रीफ़ाना नज़्म है, यानी कि ज़रीफ़ाना नज़्म उस तरह के नज़्म, उस तरह की कविता को कहा जाता है जिसमें हंसी मजाक हो और किसी पर कमेंट किया गया हो, और कमेंट हंसी मजाक में किया जाता है ताकि जिस पर कमेंट किया गया है उसको बुरा ना लगे, उसके बारे में मतलब गलत भी बोला जाए, ठीक है, मतलब हंसी मजाक वाली बात की जाए तो फिर जिस को पर कमेंट किया जा रहा है उसको बुरा ना लगे, ठीक है। तो ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है जिसमें हंसी मजाक है, थोड़ा कमेंट भी है। किस पर कमेंट किया गया है तो आज के मुसलमानों के ऊपर। उसके साथ साथ इस चैप्टर का टाइटल देखिए क्या है, Barq e kalisa। बर्क़ का मतलब होता है बिजली और कलीसा का मतलब होता है चर्च, ठीक है। तो चर्च की बिजली, यानी कि इस नज़्म में, इस कविता में चर्च की बिजली कहा गया है एक लड़की को जिसका नाम रहता है मिस, जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहती है। मिस नाम की लड़की रहती है और मिस नाम की लड़की से शायर को कलीसा यानी कि चर्च में मुलाकात होती है, ठीक है। और उस लड़की को देखकर ये दीवाने हो जाते हैं और उसके बाद से उस पर लट्टू होकर उससे जाकर बात करते हैं। क्या-क्या बात होती है पूरी नज़्म में आप लोगों को पढ़कर हर एक लाइन का अर्थ आप लोगों को बताऊंगी, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। लेकिन फ़िलहाल इतना जान लीजिए कि जो ज़रीफ़ाना नज़्म है Barq e kalisa, इसमें कमेंट किया गया है अभी के मुसलमानों के ऊपर कि अभी के मुसलमान जो है ना पहले के मुसलमानों के जैसे नहीं रहे, बहुत सारा परिवर्तन तब्दीलियाँ आ गई हैं, ठीक है। अभी के मुसलमान सिर्फ नाम के मुसलमान हैं, खूबसूरत लड़की को देखी नहीं। अभी के मुसलमान जो है ना हुस्न व इश्क मोहब्बत में डूबे पड़े हैं, ठीक है ना। वो पहले जैसा जोश और पहला जैसा जज्बा नहीं है अभी के मुसलमानों में, बिल्कुल टोटली चेंज हो चुके हैं, ठीक है। तो मुसलमानों के ऊपर कमेंट किया गया है और मतलब एक लड़की का ज़रिया बनाकर आप यूँ कह सकते हैं, मिस नाम की लड़की का ज़रिया बनाकर। तो मैं आप लोगों को पूरी नज़्म आप लोगों को बताऊंगी। उससे पहले इस चैप्टर के जो राइटर हैं यानी कि मुसन्निफ़, यानी कि इस नज़्म के जो शायर हैं लिखने वाले, वो है Akbar alahabadi। याद रखिएगा क्या नाम है, Akbar alahabadi। तो इनके बारे में कुछ डिटेल्स दिया गया है आप लोगों के बुक में, वो सभी डिटेल्स को चलिए समझ लेते हैं। Akbar alahabadi का पूरा नाम है अकबर हुसैन। अच्छा हाँ, स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। आप लोग लाइक शेयर बहुत ही कम कर रहे हैं, फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हो सके तो आज की इस वीडियो को स्टेटस ज़रूर लगाइएगा, ठीक है। और उसके बाद से चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Akbar alahabadi का पूरा नाम जो है वो है अकबर हुसैन और इनकी पैदाइश हुई थी अक्टूबर 1845 ईस्वी में बार ज़िला इलाहाबाद में, ठीक है, यानी कि इलाहाबाद में इनकी पैदाइश हुई थी और अकबर हुसैन इनका नाम था। तो स्टार्टिंग का अकबर और इलाहाबाद में ये पैदा हुए थे, तो अकबर प्लस इलाहाबाद, akbar alahabadi के नाम से ये मशहूर हो गए। तो आप बताइए कि ये कहाँ पर पैदा हुए थे, इनके जन्म स्थान का नाम याद रखना आसान है कि नहीं? इनके नाम में ये छुपा है कि ये कहाँ पैदा हुए थे, कौन से जगह पर पैदा हुए थे। akbar alahabadi यानी कि इलाहाबाद में ये पैदा हुए थे, ठीक है। अक्टूबर 1845 ईस्वी को बाढ़ ज़िला के इलाहाबाद में इनकी पैदाइश हुई थी और इनका पूरा नाम अकबर हुसैन है। और इनका जो बचपन है वो दाऊद नगर और सूराम वगैरह में ज़्यादातर बीता था, ठीक है। इनके दादाजी का नाम था सैयद फ़ज़ल मोहम्मद, वालिद यानी कि पिताजी का नाम था तफज़-, तफ़ज़्ज़ुल हुसैन। और इनका पूरा ख़ानदान जो था ना वो तालीम याफ्ता ख़ानदान था, यानी कि पढ़ने लिखने में पढ़ने लिखने में काफ़ी दिलचस्पी रखता था, पढ़े लिखे लोग थे इनके ख़ानदान में जितने भी मेंबर थे सभी लोग, ठीक है। और उसके बाद से जब घर का माहौल जो है वो एजुकेशनल होता है, यानी कि घर के सभी लोग पढ़े लिखे होते हैं, तो ऑब्वियसली बात है उसमें जो भी बच्चा पलेगा बढ़ेगा, ठीक है, वो भी इल्म अदब से, से दिलचस्पी रखेगा। तो स्टार्टिंग से ये भी बचपन से जो है पढ़ने लिखने का इनको भी बहुत ज़्यादा शौक़ था। 1856 ईस्वी में इनके वालिदैन इलाहाबाद में आबाद हो गए, मतलब लगभग ये 11 साल के होंगे। akbar alahabadi जो है ना, इनकी उम्र अभी 11 साल की थी 1856 ईस्वी में, तभी इनके वालिदैन यानी कि इनके माता पिता का इंतकाल हो गया इलाहाबाद में ही, ठीक है, और इलाहाबाद में ये आबाद हो गए। उसके बाद से वालिदैन के इंतकाल हो जाने के बाद इनका दाखिला यानी कि एडमिशन हुआ मिशन स्कूल में, ठीक है, एक मिशन स्कूल में इनका दाखिला हुआ। वहाँ पर पढ़ने लिखने मतलब उस स्कूल में पढ़ने से पहले ये घर पर ही तालीम हासिल कर लिए थे उर्दू, फ़ारसी, अंग्रेज़ी, अरबी और रियाज़ी की। जैसा कि मैं आप लोगों को पहले ही बताई कि इनके घर में जितने भी लोग थे सभी लोग पढ़े लिखे थे, तालीम याफ्ता थे, इल्म अदब से दिलचस्पी रखा करते थे। इसी वजह से akbar alahabadi की तालीम घर पर ही हासिल हो गई थी उर्दू, फ़ारसी, अंग्रेज़ी, अरबी और रियाज़ी की, ठीक है। उसके बाद से इनका दाखिला हुआ था मिशन स्कूल में, और मिशन, मिशन स्कूल में जब इनका दाखिला हुआ, एडमिशन हुआ, तो अभी एक साल भी नहीं हुआ था तब तक कि तुरंत ही गदर का मामला पेश आने लगा और माली हालत भी अच्छी नहीं थी, मतलब कि पैसों की कमी हो गई थी, जिसकी वजह से ये अपनी पढ़ाई रोक दिए, जारी नहीं कर सके, पढ़ाई इनका रुक गया। उसके बाद से ये नौकरी करने लगे, मुलाजमत करने लगे, अलग-अलग जगह पर ये मुलाजमत किए, नौकरी की, और उससे जो इनको पैसा मिला तो उस पैसे को इकट्ठा करके ये अपने मतलब पढ़ाई में लगाए। मतलब आप ये कह सकते हैं कि नौकरी करके ये पढ़ाई किए थे और वकालत का इम्तहान पास किए और वकील बन गए। और 1903 में ये इनका रिटायरमेंट हुआ था। कौन से पोस्ट से ये रिटायर हुए थे? तो अदालत में ये मुनसफ़ी के पोस्ट से रिटायर हुए थे, याद रखना है आप लोगों को, ठीक है। तो 1903 में इनका रिटायरमेंट हो गया। अठारह सौ अंठानवे में इनकी वकालत को देखकर जो है ना इनको खान बहादुर का खिताब भी मिला था, ठीक है। बीवी उन्नीस सौ दस ईस्वी में और बेटा जिनका नाम था हाशिम, ये उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में। बीवी और बेटे जो है ना, उनका इंतकाल हो गया था। बीवी का इंतकाल उन्नीस सौ दस ईस्वी में हुआ था, बेटा हाशिम का इंतकाल उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में हुआ था और पहले ही इनके वालिदैन यानी कि माता पिता का इंतकाल हो गया था। तो जीने का कोई वजह नहीं था इनकी ज़िंदगी में, ठीक है। माँ बाप का इंतकाल पहले ही, फिर बीवी का इंतकाल हो गया उन्नीस सौ दस में और तीन साल के बाद बेटा का भी इंतकाल हो गया उन्नीस सौ तेरह में, ठीक है। कोई वजह नहीं बचा था इनके ज़िंदगी में जीने का, आप यूँ कह सकते हैं कि। और इनकी भी तबीयत ख़राब होने लगी थी और आखिरकार इनका भी इंतकाल हो गया नौ सितंबर उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को इलाहाबाद में ही और इनको वहीं पर दफन कर दिया गया। याद रखना है ये भी पॉइंट कि अवध पंच के नौ रत्नों में Akbar alahabadi को शुमार किया जाता है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है बहुत बार कि किन्हें अवध पंच के नौ रत्नों में शुमार किया जाता है। ऑप्शन में दिया रहेगा Akbar alahabadi, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको क्या करना है, जी हाँ, धीरे से टिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर Akbar alahabadi के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया था वो सारा डिटेल्स हम लोग समझ लिए। अब चलिए मैं आप लोगों को ये जो नज़्म है यानी कि कविता, इसको पढ़कर आप लोगों को बताती हूँ। आप लोग ज़रा ध्यान से सुनिएगा, जैसा कि मैं आप लोगों को बता ही दी कि इसमें कलीसा यानी कि चर्च और बर्क का मतलब क्या, बिजली, यानी कि कलीसा की बिजली, चर्च की बिजली किसको कहा गया गया है, मिस नाम की एक लड़की को। देखिए सुनिए ध्यान से, लिखा गया है मतलब कि Akbar alahabadi शायर लिखे हैं कि रात उस मिस से कलीसा में हुआ मैं दो चार, हाय व हुस्न व शोखी व नज़ाकत व उभार, जुल्फ़ पेचा में व सजधज के बुलाए भी मरीद, कदराना में व चमखम के क़यामत भी शहीद। यानी कि यहाँ पर शायर बता रहे हैं कि रात को उस मिस नाम की लड़की से कलीसा यानी कि चर्च में मुलाकात हुई, हाय उसका हुस्न उसका नज़ाकत देखने वाले देखकर दंग रह जाएं, जुल्फ़ पेचा में वो सज धज के बलाए भी मरीद, कदराना में वह चमखम के क़यामत भी शहीद। यानी कि वो सज धज के मतलब जुल्फ़ पेचा में सज धज के वो ऐसे आई थी कि देखने वाले देखते ही रह जाएं, सभी लोग उन्हीं को देखे जा रहे थे, यानी कि उस मिस नाम की लड़की को ही देखे जा रहे थे। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी और उसकी खूबसूरती की ही तारीफ़ यहाँ पर की है, यानी कि उसकी खूबसूरती बयान किए हैं शायर। आगे लिख रहे हैं कि आँखें व फितरे आँखें व फितनाए दौरा के गुनाहगार करे, गाल व सुबह दरख्शा के मलक प्यार करे, गरम तकरीर जिसे सुनने को शोला लपके, दिलकश आवाज़ के सुनकर जिसे बुलबुल झपके, दिलकशी चाल में ऐसी के सितारे रुक जाए, सरकशी नाज में ऐसी कि गवर्नर झुक जाए, आतिशे हुस्न से आतिशे हुस्न से तकवा को जलाने वाली, बिजली लुत्फ़ तबस्सुम से गिराने वाली, पहलुए हुस्न बयां शूख़ तकरीर में गर्क, तुर्की व मिस्र व फ़िलिस्तीन के हालात में बर्क, पिस गया लुट गया है दिल में सकत ही ना रही, सुर थे तमकीन के जिस गत में वह गत ही ना रही, ज़ब्त के अज़म का उस वक्त असर कुछ ना हुआ, या हफीज़ का किया वर्द मगर कुछ ना हुआ। यहाँ पर बता रहे हैं कि वो लड़की, मिस नाम की लड़की से मुलाकात हुई कलीसा में, और वो इतनी खूबसूरत, उसकी आंखें, उसकी दिलकश आवाज़, उसकी चाल ढाल, गरम गरम तकरीर जिसे सुनने को सोलह लपके, ठीक है, दिलकशी चाल में ऐसे कि सितारे रुक जाए, ऐसी चाल की जिसे देखकर सितारे भी रुक जाए, ठीक है।
आतिश हुस्न से तकवा को जलाने वाली, बिजलियाँ लुत्फ़ तबस्सुम से गिराने वाली, यानी कि मतलब उस आप यूँ कह सकते हैं कि अपने हुस्न से सबको आप सभी पर बिजलियाँ गिरा देने वाली, आप यूँ कह सकते हैं कि मतलब यहाँ पर तारीफ़ की है, खूबसूरती बयान किए हैं, ठीक है। और बता रहे हैं कि वो मिस नाम की लड़की की तकरीर में तकरीर में यानी कि वो जब भी, भी बोलती थी तो उसके तकरीर में ज़्यादातर तुर्की व मिस्र और फ़िलिस्तीन के बारे में वो ज़्यादा कहती थी, यानी कि उसके तकरीर में ज़्यादातर ज़िक्र होता था तुर्की, मिस्र और फ़िलिस्तीन की, ठीक है। और वही अपने बारे में बता रहे हैं कि हाय मैं उसे देख कर पिस गया, लुट गया, दिल में सकत ही ना रही, ठीक है। सुर थे तमकीन के जिस गत में वो गत ही नहीं, ज़ब्त के अज़म का उस वक्त असर कुछ ना हुआ, यानी कि ये वहाँ पर खुदा का नाम ले रहे थे ताकि कंट्रोल कर ले अपने आप को, लेकिन कंट्रोल नहीं हो पाया इनको और ये जाकर मिस नाम की लड़की के सामने खड़े हुए और देखिए क्या बोले। अर्ज़ की मैंने कि ए गुलशन फ़ितरत की बहार, दौलत व इज़्ज़त व ईमा तेरे कदमों पे निसार, तू अगर अहद वफ़ा बांध के मेरी हो जाए, सारी दुनिया से मेरे क़ल्ब को शीरी हो जाए, ठीक है। यानी कि यहाँ पर जो है शायर जाकर उस मिस नाम की लड़की के सामने खड़े होते हैं और अर्ज़ करते हैं कि ए गुलशन फ़ितरत की बहार, मतलब कि वो मिस नाम की लड़की को क्या कह रहे हैं, गुलशन फ़ितरत की बहार कह रहे हैं। तू अगर अहद वफ़ा बांध के मेरी हो जाए, सारी दुनिया से मेरे क़ल्ब को सीरी हो जाए, यानी कि यहाँ पर बोल रहे हैं कि अगर तुम सब कुछ छोड़कर मेरी हो जाओ तो मुझे इस दुनिया में और कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ मेरा दौलत व इज़्ज़त ईमान सब कुछ तेरे कदमों पे निसार है, अगर तुम मेरी हो जाओ तो इस दुनिया में मुझे और कुछ नहीं चाहिए, बस तुम चाहिए, बस तुम मेरी हो जाओ, ठीक है। जाकर ये बोल पड़े। उसके बाद से क्या हुआ सुनिए यहाँ पर। शौक़ के जोश में मैंने जो ज़ुबान यूँ खोली, नाज व अंदाज से त्योरी को चढ़ाकर बोली, गैर मुमकिन है मुझे उन मुसलमानों से बुए खू आती है उस कौम के इंसानों से, लन तरानी किया लेते हैं नमाजी बनकर, हमले सरहद पर किया करते हैं गाज़ी बनकर। यानी कि जब ये जाकर अपने मोहब्बत का इजहार करते हैं उस मिस नाम की लड़की के सामने, तो मिस नाम की लड़की जो है ना इनकी सारी बात सुन लेती है और उसके बाद से नाज व अंदाज से त्योरी को चढ़ाकर बोलती है कि गैर मुमकिन है मुसलमानों से मोहब्बत, नामुमकिन, मुसलमान के इस कौम से मुझे खून की बू आती है, लन तरानी किया लेते हैं नमाजी बनकर, हमले सरहद पर किया करते हैं गाज़ी बनकर, कोई बनता है जो मेहदी तो बिगड़ जाते हैं, आग में कूदते हैं तोप से लड़ जाते हैं, गुल खिलाए कोई मैदान में तो इतरा जाए, पाए सामाने कामत तो क़यामत ढाए, मुतमईन हो कोई क्यों करके यह नेक निहाद है, हुनूज उनकी रगों में असर हुक्म जिहाद, दुश्मन सब्र की नज़रों में लगावट पाई, कामयाबी की दिलजार ने आहट पाई। अर्ज़ की मैंने ए लज़्ज़त जा राहत रूह, अब ज़माने पे नहीं है असर आदम व नूह। यानी कि यहाँ पर कुल मिलाकर वो जो मिस नाम की लड़की है वो मुसलमानों की बेइज्जती करती है, बुराई करती है कि ये मुसलमानों को कौम से मुझे खून की बू आती है, ये सरहद पर लड़ाई करते हैं, हमले किया करते हैं, ठीक है।
अगर इस अगर इनको कोई बताए कुछ तो फिर ये बिगड़ जाते हैं, आग में कूद जाते हैं, तोप से लड़ जाते हैं, और कोई इनकी तारीफ़ कर दे तो इतना इतरा जाते हैं कि सर पर ही चढ़ जाते हैं। और मुझे इनकी रगों में जिहाद का असर दिखाई देता है, मतलब कि यहाँ पर मुसलमानों की बुराई करती है, ठीक है, वो मिस नाम की लड़की। अब ये सारा बात सुन लेते हैं शायर, उसके बाद से उसके बाद से क्या कहते हैं ज़रा सुनिएगा। शायर अब मिस नाम की लड़की से कहते हैं कि अर्ज़ की मैंने ए लज़्ज़त जा राहते रू, अब ज़माने पे नहीं है असर आदम व नूह। यानी कि शायर जो है ना उस लड़की से ये सारी बात सुनने के बाद कहते हैं कि ए लज़्ज़त जा राहते रूह, अब ज़माने पे नहीं है असर आदम व नूह, यानी कि अब इस ज़माने पे आदम और नूह अलैहिस्सलाम का कोई असर नहीं है। अब पहले के मुसलमानों के जैसा अभी के मुसलमान नहीं रहे, बिल्कुल चेंज हो चुके हैं। देखिए आगे क्या लिखे हैं शायर, बोल रहे हैं आगे शायर कि सजर तूर का इस बाग में पौधा ही नहीं, गेसुए हूर का इस दौर में सौदा ही नहीं, अब कहाँ जहन में बाकी है बराक व रफरफ, टकटकी बंद गई है कौम की अंजुमन की तरफ, हम में बाकी नहीं अब खालिद जाबाज़ का रंग, दिल पे गालिब है फ़ख्त हाफिज़ शिराज़ का रंग, या ना वो नारा तकबीर ना वो जोश सिपाह, सब के सब आप ही पर पढ़ते हैं सुभान अल्लाह, जौहर तेग मुजाहिद तेरे अब्रू पे निसार, नूर माँ का तेरे आईना रूह पे निसार, उठ गई सोफ़े खातिर से वो बहस वो बदवनेक, दो दिले हो रहे हैं कहते हैं अल्लाह को एक, मौज को मौज कौसर की कहाँ अब है मेरे बाग के गिर्द, मैं तो तहज़ मैं तो तहज़ीब में हूँ पीर मगा का शागिर्द, मुझ पे कुछ वजह एताब आपको एजान नहीं, नाम ही नाम है वरना मैं मुसलमान नहीं। मतलब कि यहाँ पर शायर कहते हैं कि अब इस बाग में शजर तूर का वो पौधा ही नहीं रहा, अभी के मुसलमान जो है ना वो बदल चुके हैं, अभी के मुसलमानों में वो खालिद जाबाज़ का रंग नहीं है। खालिद जाबाज़ आप लोग जानते होंगे, ठीक है, मतलब जिन्होंने किसी भी जंग में उन्होंने हार नहीं मानी थी, शिकस्त नहीं पाई थी, ठीक है। अभी के मुसलमानों में खालिद जाबाज़ का रंग नहीं है, अभी के मुसलमान जो है ना शेर व शायरी कर रहे हैं, गालिब बन चुके हैं मिर्ज़ा गालिब की तरह, ठीक है, मतलब मिर्ज़ा गालिब यानी कि शेर व शायरी कर रहे हैं, शायर बन चुके हैं। और वो अभी के मुसलमानों में वो नारे तकबीर लगाने का जोश ही नहीं है, वो ताकत ही नहीं है। सब के सब आप ही जैसे खूबसूरत लड़की पर जो है ना सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह पढ़ रहे हैं, ठीक है। और वही बोल रहे हैं कि मुझ पे कुछ वजह एताब आपको एजान नहीं, नाम ही नाम है वरना मैं भी मुसलमान नहीं, यानी कि मैं भी इन्हीं मुसलमानों में से एक हूँ। पहले के मुसलमानों के अंदर वो जोश, वो जज्बा, वो जुनून था नारे तकबीर नारा लगाने का, लेकिन अभी के मुसलमानों के अंदर वो जोश, वो जुनून सब कुछ ख़त्म हो चुका है। अभी के मुसलमान जो है ना आप जैसे खूबसूरत लड़की पर ही सिर्फ सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह पढ़ रहे हैं, शेर व शायरी कर रहे हैं, मोहब्बत, इश्क व मोहब्बत में डूबे पड़े हैं, ठीक है। और मैं भी उन मुसलमानों में से ही एक हूँ, ठीक है। मतलब कि अभी के मुसलमान सिर्फ नाम के मुसलमान हैं। जब कहा साफ़ या मैंने कि जो हो सा साहब फ़हम, तो निकालो दिल नाजुक से ये शुबा ये वहम, मेरे इस्लाम को एक किस्सा माजी समझो, हंस के बोली तो ठीक है, तो फिर मुझको भी राज़ी समझो। <laughs> यानी कि यहाँ पर जो है ना, जब शायर बोले कि मैं भी अभी के मुसलमानों में से एक हूँ, मैं सिर्फ नाम का मुसलमान हूँ, हमारे इस्लाम का जो किस्सा है ना इसको माजी समझो, यानी कि पास्ट समझो, समझो कि ये गुज़रा हुआ ज़माना था, ठीक है, हमारे इस्लाम का ये किस्सा जो है इसको माजी समझो। जैसे ही ये बात शायर बोले तो जो है लड़की जो है ना इनकी बात को समझ कर बोली कि ठीक है, हंसते हुए बोली ठीक है, तो फिर हमको भी राज़ी समझो। और यहाँ पर फाइनली ये नज़्म यानी कि कविता कंप्लीट हो जाता है। और आप बताइए, इस नज़्म के ज़रिए जो है ना शायर Akbar alahabadi वो मुसलमानों के ऊपर कमेंट किए हैं मिस नाम की लड़की का ज़रिया बनाकर, ठीक है, मुसलमानों को एक तरह से आँख खोलने की कोशिश किए हैं कि अभी के मुसलमानों को आखिर हो क्या गया है, इश्क और मोहब्बत में डूबे पड़े हैं, गालिब की तरह शेर व शायरी कर रहे हैं, ठीक है, कहाँ गया वो जोश, कहाँ गया वो जुनून, कहाँ गया वो जज्बा जो पहले के मुसलमानों के अंदर हुआ करता था, नारे तकबीर का नारा गूंज उठता था, ठीक है, अब बिल्कुल बदल चुके हैं अभी के मुसलमान। वही बात बताने की कोशिश की है Akbar alahabadi. और यहाँ पर फाइनली ये चैप्टर कंप्लीट होता है। मैं अपने हिसाब से कुछ एक्स्ट्रा नहीं बताई हूँ, जो भी इस बुक में लिखा था उसी बुक मतलब जो भी नज़्म में लिखा गया था और जो भी आप लोगों के बुक में बताया गया है वही चीज़ मैं आप लोगों को हूबहू बता दी हूँ। तो फाइनली चैप्टर तो कंप्लीट हो गया। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और हाँ, अभी तक वीडियो को आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे, शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं और हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।